Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डबल रासधानी के अंदर, जहां पर वो अपना Party Office को खोल सकते हैं, तो क्या हुआ है कि इस समय प्रेजेंट में अगर आप देखेंगे, आम आदमी Party का जो Headquarter है, जहां पर मैं अभी आपको सब कुछ Map में दिखाऊंगा, वो BJP के Office के Just Pass में ही है, तो जहां पर इस समय आम आदमी Party का Delhi Office sets deadline, तो इसके बारे में हम डीटेल से जानेंगे कि exactly हुआ क्या है, और साथी साथ Supreme Court ने ये judgment क्यों सुनाया, काफी कुछ जानने को है चली आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखेगा आप में से जो भी लोग UPSC की preparation कर रहे हैं, हमारा जो GS Foundation का batch है, इसके अं अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं, तो मेरे Insta page पर जा सकते हैं, वहाँ पर stories में जितने भी MCQs हैं, उसको आप attempt कर पाएंगे, चले शुरुआत करते हैं, और सबसे पहले ये देखते हैं कि exactly अभी हुआ क्या है, देखे एक अरविंद के जिवाल की जो आम आदमी party है, उनको अपना headquarter खाली करना पड़ेगा, क्योंकि वो जो land पर अपना headquarter बनाए हुए हैं, वो land actually high court के लिए था, दिल्ली high court के लिए था, और वहाँ पर एक court है, मैं आपको अभी map के थुरू दिखाता हूँ, चलो, ये दिल्ली के अंदर basically आपने सुना होगा एक जगह है, station है, वो आपको समझ में आ गई होगी, ये आपका railway station होगया, तो यहाँ पर अप ध्यान से देखेंगे, इसी road पर भारती जनता party का office भी है, और ये भी नया office बनाया गया ता, अक्सर आप देखते होंगे, PM होधी, जब भी कोई elections वगर हुआ, या फिर कोई गतिविधी होती है, तो वो party headquarters जाते हैं, तो वो यहीं पर जाते हैं, ये आपका भारती जनता party का office है, और उसके just pass में ही, यहाँ पर अगर आप देखिए, तो ये आपको देखने को मिलेगा, आम आदमी party का office, यहीं पर है, ये आम आदमी party का office, ये इधर आपको देखने को मिल रहा है, लेक के तहत ये जो राउज एवेन्यू कोट है इसको एक्सपैंड किया जाना था तो ये लैंड बेसिकली इसके अंडर में आता है लेकिन यहाँ पर क्योंकि आम आदमी पार्टी का आफिस बना हुआ है जिसकी वजए से सुप्रीम कोट ने कहा है कि ये एक तरह से एंक्रोच्में है और आम आदमी पार्टी को 15 जून तक समय दिया गया है देखो अभी क्योंकि लोगसभा का चुना आने वाला है तो लोजिस्टिकल इशूज वगर होंगे प्रॉब्लम्स होगी इसको देखते वे एक महुलत दे दिया है एक तरह से आप कह सकते हो सुप्रीम कोट ने और क पेस कौन देता है वो देती है सेंट्रल कॉर्मेंट तो यहाँ पर अब क्या है सुप्रीम कोट ने कहा है कि आप सेंट्रल गॉर्मेंट के अंदर जो एल एंड डियो आता है देट इस लैंड एंड डवलप्मेंट ऑफिस दोंट वरी मैं अभी आपको इसके बारे में और सुप्रीम कोट ने लैंड डवलप्मेंट ऑफिस को भी बोला कि आप आम आदमी पार्टी का जो एप्लिकेशन उसको प्रोसेस करिए और विथिन फोर वीक्स रिप्लाई करिए कि आप उनको कहां पर जगह देंगे और यह सारी चीजे मैं आपको बता दूँ सुप्रीम पर पहले मैं आपको बता देता हूं कि यह लैंड डवलप्मेंट ऑफिस दोखो यह गौवर्मेंट ऑफ इंडिया के तहता है अंदर में आता है सेंट्रल गौवर्मेंट के अंदर आता है जिसके तहत क्या होता है कि जो गौवर्मेंट ऑफ इंडिया आपको बता ही है कि मा का एक specific जगा नहीं है इसलिए यहाँ पर क्या हुआ था कि land and development office बनाय गया था और बहुत सारा space अगर आप देखोगे दिल्ली के अंदर तो वो उनी के अंदर में आता है तो land and development office के अंदर आप देख सकते हो जैसे नर्बन affairs है उसके अंदर में आता है ठीक है I hope आपको यह चीज़ समझ में आ गई होगी अब question यह है कि Supreme Court ने आम आदमी पार्टी को यह क्यों कहा कि आपने encroachment किया हुआ है आप उसको खाली कर दो इसका कारण क्या है देखो actually यह almost आप कह सकते हैं judgment actually February में ही आ गया था Supreme Court ने February में ही यह observe किया था और कहा था आम आदमी पार्टी को कि जिस land पर आपने बनाया हुआ है अपना पार्टी ओफिस वो एक तरह से encroachment कहलाएगा क्योंकि वहाँ पर जो Rouse Avenue Court है उसमें additional court rooms बनाने हैं यह मैंने आपको पहले ही पर दिखाया था ना यहाँ पर मैप के माधियम स कि यह Rouse Avenue Court इसके यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा तो यहाँ पर उसको further expand किया जाना था और वो expansion का कम यह आम आदमी पार्टी office के under इधर ही आ रहा था और इसी के वज़े से Supreme Court ने कहा कि यह जो आपने office बना दिया है यह एक तरह से illegal है ऐसा नहीं होना चाहिए औ क्योंकि यहाँ पर judicial infrastructure को बढ़ाना था, judicial infrastructure को further expand करना था इसी लिए finally मामला Supreme Court पहुँच गया क्योंकि यहाँ पर आम आदमी पार्टी का office था और आम आदमी पार्टी कह रही थी कि नहीं यह illegal नहीं है और मैं आपको आगे बताऊंगा कि आम आदमी पार्टी का reason क्या दिया गया उनकी तरफ से, लेकिन मैं आपको एक और चीज कह दूँ कि Supreme Court में आम आदमी पार्टी ने 15 February को कह दिया था कि हम दो महने के अंदर अंदर जो पूरा plot है उसको खाली कर देंगे, provided an alternative plot was given, मतलब आम आदमी पार्टी यह कह रही थी कि हम दो महने के अंदर खाली कर और जो Chief Justice of India डिवाई चंदचूरी है, उन्होंने कहा, no one can take the law into their own hands, how can any political party sit on it, मतलब कि कैसे आम आदमी पार्टी कानून को अपने हाथ में ले सकती है, और साथी साथ Supreme Court की तरफ से बोला गया, all encroachments will be removed, and high court should be given position, मतलब उस land का जो position है, possession है, sorry, वो आपका दिल्ली high court के अं argument क्या था, आम आदमी पार्टी क्या कह रही थी, देखो, आम आदमी पार्टी का ये कहना था कि जो encroachment की बात कही जा रही है, वो एक तरह से गलत है, मैं आपको बता दूँ, आप की तरफ से जो represent कर रहे थे, जो lawyer थे, वो थे, अभिशेक मनु सिंग्वी, ये वही है, अभिशेक मनु सिंग्वी, राजसवा का चुनाव हार गया है, खेर, यहाँ पर जो अभिशेक मनु सिंग्वी है, देखें, उन्होंने argument क्या दिया, उन्होंने कहा कि 1993 से 2015 के बीच में, ये जो land की बात कही जा रही है, जहाँ पर आम आदमी पार्टी का office है, ये पहले दिल दिली सरकार ने क्या किया, ये land को आम आदमी पार्टी को allocate कर दिया, आरा है समझ में, तो यहाँ पर actually issue यही हो गया, कि दिली सरकार ने खुद से ही, अब अभिशेक मनु सिंग्वी का यहाँ पर ये कहना था, जो court के expansion की बात कही जा रही है, राउज एवेन्यू court में आपक इसके जो expansion की बात कही जा रही है, वो आपका 2020 के बाद ये मामला सामने आया है, और 2015 में ही ये ये जो area है वो आम आदमी पार्टी को allocate कर दिया गया था, इसलिए यहाँ पर ये गलत नहीं है, ये encroachment नहीं है, और साथी साथ आम आदमी पार्टी का कहना था कि देखिए हम भ इसी size का है, इसी area में है, लेकिन दो महने पहले यहाँ पर election के जश्ट दो महने पहले हमें एक तरह से road पर धकेनने की कोशिश की जा रही है, और एक चीज़ यहाँ पर ये भी है, देखिए, central government ने अपनी तरफ से क्या कहा है आम आदमी पार्टी को कि हम आपको एक land दे रह हूँ, यह आप देख रहा हूँ, यह वाला area, actually फरीदाबाद जो आता है न, यहाँ पर जो हर्याना आ जाता है, तो फरीदाबाद की तरफ यह बदरपूर का area आता है यहाँ पर, और जो इस समय अभी present में वो आपको cannot place यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है, तो जो की दरपूर की तरफ धकेला गया, वहाँ पर भेजा गया, तो हम अपील करते हैं कि यहाँ पर बाकी जितने भी political parties है, national parties, BJP, Congress, उन सबको भी इसी तरफ आना चाहिए, तभी हम हमारे लिए accepted होगा, और देखिए, आम आदमी पार्टी यहाँ पर एक और चीज कह रही है, कि जि उसी एरिया में दो plot और इस समय खाली है, आम आदमी पार्टी का कहना है, और आम आदमी पार्टी कह रही है कि वो दो plot में से हमें एक plot यहाँ पर दिया जा सकता है, तो सब कुछ इस समय अच्छी Central Government के अब उपर है, कि क्या वो उनको allocate करते हैं कि नहीं वो एरिया, खेर यह आदमी पार्टी को allocate कर दिया, जो कि नहीं होना चीए, और साथी साथ Central Government का यह कहना था कि इस तरह से धमकी देना कि हम वो तभी वकेट करेंगे, जब तक हमें alternate land नहीं दे दिया जाता, ऐसा नहीं है, अगर आपको evacuate करना है, वहाँ से हटना है, तो हटना ही पड़ेगा, क्य उन्होंने कहा कि दिल्ली District Judiciary के जो infrastructure है, उसको expand करने के लिए जो पैसे वगर allocate करने चाहिए थे, वो दिल्ली सरकार नहीं कर रही है, इंपर जो Chief Justice of India है, उन्होंने पहले ये भी mention किया हुआ है, कि करीब 4 में से 3 projects को अल्री ग्रांट किया जा चुका है, मार्च 2021 तक, लेकिन उसके लिए जो funds release करना है दिल्ली सरकार के दौरा, वो दिल्ली सरकार release नहीं कर रही है, तो ये भी एक तरह से आरोप लगाया गया है, खेर, finally यहाँ पर जब ये कल Supreme Court का judgment आया, और कहा गया कि दिल्ली सरकार को हटना ही पड़ेगा, no matter what, 15th of June तक, तो यहाँ पर आम आदमी party के office को हटना पड़ेगा, तो आम आदमी party ने इसका स्वागत किया, लेकिन साथी साथ ये भी कहा, कि we hope की BJP जो है किसी प्रकार की discriminatory politics नहीं करेगी, dirty politics नहीं करेगी, और हमें भी उसी area में यहाँ पर जो plot है, वो देगी, तो आप देखते हैं, central government ultimately क्या करती है, क्या उनको वापस से बदरपूर वाला ही area दे देती है, या फिर वहाँ का area देती है, देखने वाली बात होगी, और जाने से पहले एक interesting question, क्या बता सकते हो, देश में इन में से कौन से राज्य में उनका खुद का high quote नहीं है, ठीक है, यह आपको बताना है, इन चार राज्यों में से, इसका right answer आप सबको पता है, मेरे Instagram पर तुम मिलेगा ही, वहाँ पर अगर आप नहीं हो, कोई बात नहीं, टेलिग्राम से ले सकते हैं, इसका सही उत्तर में, कई सारे जो MCQs हैं, वो यहाँ पर stories में डालता रहता हूँ, अगर आपको PDF की तो टेलिग्राम पर आईए, अलग अब तयारी हुई, अफोर्डिबल